हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं हम अपने study channel study with at the rate P में। आज हम L.C.M और H.C.F के क्वेश्चन सीखेंगे। L.C.M H.C.F क्या है? तो L.C.M का फुल फॉर्म होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। क्या होता है? लीस्ट कॉमन कॉमन मल्टीपल। और H.C.F का क्या होता है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। इसको लासापा, हिंदी में इसे क्या कहते हैं? लासापा कहते हैं। और इसे हम क्या कहते हैं? मासापा। H.C.F को हम क्या कहते हैं? मासापा। वैसे लासापा और मासापा से संबंधित क्वेश्चन लगभग में आठ टाइप पर आधारित होते हैं। इसके कितने टाइप बनेंगे? इसके कुल आठ, सात से आठ टाइप, सात टाइप बनेंगे। इसके क्वेश्चन जो हैं वो सात टाइप में, एक टाइप, दो टाइप, ऐसे करके टोटल करके सात टाइप में क्वेश्चन मिलेंगे। तो आज हम कुछ टाइप सीखेंगे एक वीडियो में, कुछ वीडियो हम दूसरे टाइप में सीखेंगे, दूसरा टाइप होगा तो दूसरे वीडियो, मतलब कुछ टाइप हम एक वीडियो में कवर करेंगे, फिर दूसरे वीडियो में कुछ टाइप हम कवर करेंगे। तो पहले टाइप में, पहले टाइप में कौन किस प्रकार का क्वेश्चन होगा? तो पहले टाइप में लासा गुणे मासा बराबर पहली संख्या या एक संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, इस सूत्र पर आधारित क्वेश्चन होंगे। पहले टाइप में क्या होगा? लासा गुणे मासा बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या पर आधारित ही क्वेश्चन होंगे। तो देखिए क्या क्वेश्चन हो सकता है। तो जैसे क्वेश्चन दे रखा है, दो संख्याओं का लासा है पाँच, दो सौ पच्चीस और मासा कितना दे रखा है? पाँच है। तो एक और एक संख्या पच्चीस है, एक संख्या कितनी है? पच्चीस है, दूसरी संख्या ज्ञात करना है। तो सूत्र अभी हमने लिखा है लासा गुणे मासा बराबर में पहली संख्या या एक संख्या, पहली संख्या का मतलब एक संख्या, दूसरी संख्या का मतलब दूसरी संख्या। तो सूत्र यही लगाना है, लासा गुणे मासा बराबर में पहली संख्या या एक संख्या गुणे दूसरी संख्या। तो लासा कितना दे रखा है? लासा दे रखा है 225, मासा कितना दे रखा है? 25, मासा दे रखा है 5, लासा दे रखा है 225 और मासा हमारा 5, पहली संख्या है 25 गुणे दूसरी संख्या हमें ज्ञात करना है, दूसरी संख्या। अब इसको हम 25 को इसमें काटेंगे तो 25, 25 की गुणा 25 से करेंगे तो कितना हो जाएगा? 625, और 25 पचे 25 पचे 225 और 5 5 की गुणा करेंगे पचम 25 हो जाएगा। दूसरी संख्या कितनी? 25 की गुणा करेंगे तो 25 नामा 225 होगा, 25 नामा 225 और 9 पच्चे 45। दूसरी संख्या क्या आ जाएगी? दूसरी संख्या जो हमारी आएगी वो आ जाएगी नौ पना पैंतालीस। पच्चीस की गुणा करेंगे पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस होता है, पच्चीस नामा दो सौ पच्चीस, तो पच्चीस नौ और पाँच की गुणा कर लेंगे नौ पना पैंतालीस, यही हमारा क्या होगा आंसर। तो पहले टाइप में क्या है? पहले टाइप में केवल सूत्र पर आधारित क्वेश्चन है, लासा गुणे मासा बराबर पहले संख्या गुणे दूसरी संख्या पर ही क्वेश्चन है। अब दूसरा टाइप देखते हैं, दूसरे टाइप में क्या है।
दूसरे टाइप क्वेश्चन में अंश और हर में दे रखा होगा, जैसे दो बट्टे तीन, चार बट्टे नौ, पाँच बट्टे छः का लासा निकालना है। तो इस प्रकार के लासा कैसे निकाल, जैसे कोई संख्या ध्यान रखना, इस प्रकार के टाइप में यदि कोई संख्या ऐसे ए अपान में बी, सी अपान में डी और ई अपान में एफ का ऐसे करके दे रखा हो, यदि लासा निकालना हो तो ऊपर वाली संख्याओं का लासा निकालना है। तो लासा कैसे निकालना है, तो A B A C E F का क्या निकालना है, लासा L सी एफ निकालना है। और नीचे वाले संख्याएं जो दे रखी हैं बी कामा डी और एफ का निकालना है एच सी एफ, ध्यान रखना है। यदि कहे इसका एच सी एफ पूछ देता ए सी और ए अपान में बी, सी अपान में डी और ई अपान में एफ का पूछ देता एच सी एफ, तो एच सी एफ कैसे निकालते, तो ऊपर वाले जिसका जो पूछेगा तो वही ऊपर करते हैं, ऊपर वालों का क्या निकालते तब हम एच सी एफ निकाल लेते और नीचे वालों का क्या निकालते हम एल सी एम निकाल लेते। ये होता है इसका तरीका। तो इसी आधार पर लगाएंगे, जिसका जो पूछता है, जैसे एच सी एफ पूछा है तो ऊपर वालों के एच सी एफ निकालेंगे, नीचे वालों का एल सी एम। यदि एल सी एम पूछे तो ऊपर वालों का एल सी एम निकालना, नीचे वालों का एच सी एफ निकालना है। तो हमें एल सी एम निकालना है तो ऊपर वाली संख्याओं का क्या निकालना पड़ेगा, एल सी एम। तो दो चार पाँच का क्या निकालना होगा, दो कामा चार कामा पाँच का होगा एल सी एम। और ऐसे ही तीन कामा नौ कामा छः का क्या निकालना पड़ेगा, एच सी एफ। तो दो चार पाँच का एल सी एम कितना होगा, पाँच चक्कू बीस हो जाएगा। और तीन नौ छः का एच सी एफ कितना होगा, तीन होगा। ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर। अब टाइप तीसरे क्वेश्चन में क्या है,
धोका लेने वहीं पर क्लिक।
अगले टाइप थर्ड में क्या हुआ, छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे चार छः आठ बारह सोलह से भाग करने पर प्रत्येक दशा में दो शेष बचे। यदि छोटी से छोटी संख्या कहें तो स्पेशली ध्यान रखना है हमें क्या करना है, एल सी एम निकालना है। क्या निकालना है, एल सी एम। छोटी से छोटी संख्या के लिए हमें लासा निकालना है। और लासा निकालने के बाद कहे दो शेष बचे तो दो हमें जोड़ देने लास्ट में, दो शेष बचेगा तो मतलब दो लास्ट में जोड़ देंगे। तो पहले हमें क्या करना है, चार छः आठ और बारह का क्या, बारह और सोलह का क्या निकालना है, लासा निकाल, लासा निकालेंगे तो ये दो से कटेगा, दो दूनी चार, दो तिया छः, दो चक्कू आठ, दो चंग बारह और दो अट्ठी सोलह। फिर दो से काटेंगे, एक बार में तीन दो, दो तिया छः, दो चक्कू आठ, दो से काटेंगे एक तीन, फिर एक बचेगा तीन दो, फिर दो से काटेंगे और फिर तीन से काटेंगे। अब गुणा करके देखेंगे तो गुणा करने पर क्या आएगा, दो दूनी चार, दूनी आठ, दूनी सोलह और तिया अड़तालीस। एल सी एम इसका क्या आ जाएगा, एल सी एम आएगा अड़तालीस। लेकिन कहा है कि यहाँ पर दो शेष बचे तो दो यहाँ पर जोड़ देंगे, अड़तालीस दो क्या हो जाएगा, पचास, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो ध्यान रखना इसमें, यदि कहे कि वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए चार छः आठ बारह और सोलह से भाग करने पर प्रत्येक दशा में लास्ट में कहे दो शेष बचे, प्रत्येक दशा में दो शेष बचे तो हम यहाँ पर लास्ट में क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। अब इसी का इसमें इस टाइप में तीन टाइप के क्वेश्चन मिलते हैं। तो एक टाइप देखा, दूसरा टाइप में क्वेश्चन में क्या होंगे।
इस वाले टाइप में क्या है कि लिखा है कि पाँच अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। ध्यान रखना, यदि अंक कह दे तो ये याद रखना कि ये जरूरी नहीं है कि पाँच अंकों की यहाँ पर हमें मासा ही बड़ी से बड़ी संख्या के लिए वैसे मासा लिया था, लेकिन यहाँ पर मासा नहीं लेना है, ये लासा का ही कॉन्सेप्ट है। ज्ञात कीजिए जिसे तीन, पाँच, आठ और बारह से भाग देने पर दो शेष बचे। तो दो शेष बचे तो इसका मतलब दो हमें क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा, ये तो मालूम है जोड़ना पड़ेगा। तो पहले हमें इसका लासा लेना पड़ेगा, तो लासा पहले लेकर देखते हैं। तीन, पाँच, आठ और बारह का लेंगे हम लासा, तो पहले इसे दो से काटना पड़ेगा, काटना पड़ेगा तो क्या हो जाएगा, दो चक्कू आठ और दो छंग बारह। फिर दो से काटेंगे तीन, पाँच, दो और फिर तीन, फिर दो से काटेंगे, फिर तीन से काटेंगे, फिर क्या काटेंगे, पाँच से काटेंगे। गुणा कर लेंगे, दो दूनी चार, दूनी आठ, आठ तिया चौबीस और चौबीस पचे कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। L.C.M जो होगा वो कितना आएगा, एक सौ बीस आएगा। जो L.C.M एक सौ बीस आया है तो पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या हमें ज्ञात करनी थी, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या पाँच बार हम नौ लिख लेंगे ऐसे। ये सबसे बड़ी पाँच अंकों की संख्या हो गई। इसको जो L.C.M यहाँ पर आया है 120 से भाग कर देंगे। 120 से भाग करेंगे तो पहले कितनी बार में जाएगा, आठ बार में। आठ बार में जाएगा तो हो जाएगा 960। बारह अट्ठी छियानवे, नौ सौ साठ घटाएंगे तो यहाँ पर नौ बचेगा, यहाँ पर बचेगा तीन, फिर नौ उतार लेंगे। फिर कितनी बार में जाएगा तो बारह तीन छत्तीस, तीन बार में तीन सौ साठ हो जाएगा। घटाएंगे तो यहाँ पर बचेगा नौ, यहाँ पर तीन, फिर नौ नोट कर लेंगे तो बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ, तो घटाएंगे तो कितना बचेगा, तीन नौ और छः से नौ, नौ से तीन घटाए, नौ से छः घटाएंगे कितना बचेगा, तीन, उनतालीस। ये हमारा क्या बचेगा, शेष बचेगा। तो ये हमारा उनतालीस शेष बचा। तो हमारी संख्या थी कौन सी, संख्या थी हमारी ये पाँच अंकों की ये वाली, तो यही पाँच अंकों की संख्या नोट कर लेंगे। इसमें से जो शेष बचा है वो हम घटा देंगे, उनतालीस शेष बचा। और जब उनतालीस शेष बचा, लेकिन यहाँ पर कहा था दो और शेष बचे, तो हमने शेष बचने के लिए क्या बताया था, दो जोड़ना है, तो जोड़ेंगे तो उनतालीस से दो क्या करना, पहले उनतालीस से घटा लेना, घटाएंगे तो नौ से नौ नौ घटाएंगे जीरो, जीरो में दो जोड़ेंगे दो हो जाएगा। ऐसे नौ से हम तीन घटाएंगे तो कितना बचेगा, नौ से तीन घटाएंगे छः बचेगा, फिर नौ, फिर नौ, फिर नौ, आंसर क्या आ जाएगा, नौ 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 छः दो, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या करना है, पांच अंकों के जैसे क्वेश्चन पूछा था, पांच अंकों के बाद बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कर कीजिए, जिसे तीन, पाँच, आठ और बारह से भाग देने पर दो शेष बचे। तो ये पहले इसका हमने लासा निकाल लिया, फिर पाँच अंकों के जो लासा आया था उसी से भाग करना है, भाग करने के बाद जो शेष बचे उसी बड़ी संख्या से उसको शेष को घटाना है, और दो शेष बचा था उसको जोड़ना है, वही हमारा क्या होगा आंसर। भी इसका तीसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है वो भी देखे ले रहे हैं।
तीसरा क्या था? तो हम इसी पर तीसरे क्वेश्चन में देखेंगे तो लिखा है कि वह सबसे सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पाँच, दस, बारह तथा पंद्रह से भाग देने पर प्रत्येक दशा में दो शेष बचे, किंतु सात से भाग देने पर कोई शेष ना बचे। तो वही तरीका सबसे छोटी संख्या ज्ञात करना। सबसे छोटी संख्या के लिए हमने क्या बताया था? L.C.M लेना है। तो पहले हम इसका क्या लेंगे? L.C.M लेंगे। तो पाँच, दस, बारह और पंद्रह का निकालेंगे हम L.C.M. L.C.M लेने का तरीका पहले दो से काट लेंगे, पाँच तो पंचे दस, दो छंग बारह, पंद्रह, फिर दो से काटेंगे पाँच, पाँच दो तीन छः, पंद्रह, फिर तीन से काटेंगे, फिर पाँच से काटेंगे तो क्या आ जाएगा? दो दूनी चार, तीन बारह और बारह पंचे साठ। साठ हमारा क्या आ जाएगा? L.C.M. L.C.M क्या आएगा हमारा? साठ। लेकिन अब जब संख्या बनेगी तो यहाँ पर शेष दे रखा है दो, और फिर कहा है कि सात से भाग करने पर कोई शेष ना बचे, तो ये L.C.M जब मानेंगे तो इसमें दो शेष बचने का मतलब दो हम जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा साठ के प्लस दो। क्यों हमने माना? क्योंकि यहाँ पर कहा है कि दो से भाग देने पर प्रत्येक मतलब इससे भाग देने पर संख्या में तो दो शेष बच रहा है तो हम यहाँ पर दो जोड़ देंगे। फिर सात से भाग देने पर कोई शेष नहीं बचा तो सात से भाग करने के लिए इसको हम सात के फैक्टर में तोड़ लेंगे। तो जब सात के फैक्टर में तोड़ेंगे इसको, सात के फैक्टर में तोड़ेंगे तो सात अठे छप्पन, एट के आठ सत्ते क्या हो जाएगा? सात अठे छप्पन हो जाएगा, प्लस यहाँ पर साठ है तो छप्पन चार साठ प्लस दो बचेगा। तो ये संख्या हमारी पूरी कट गई सात से। अब यहाँ पर बचा है फोर के plus two, four के प्लस टू बचा है तो यहाँ पर हम के की वैल्यू क्या रखें कि ये संख्या पूरी कट जाए। तो यहाँ पर हम ये देखो चार दो छः, एक तो रख नहीं सकते तब भी नहीं आएगा, दो रखेंगे तो चार दूनी आठ, तीन ग्यारह तब भी नहीं कटेगी क्योंकि ये संख्या सात से कटनी चाहिए। तो यहाँ पर हम के बराबर तीन रख के देखेंगे, जब तीन रखेंगे तो चार गुणे तीन प्लस दो, चार तिया बारह और दो कितना हो जाएगा चौदह, और चौदह को हम सात से काटेंगे सात दूनी चौदह पूरी संख्या कट जाएगी, अर्थात चौदह क्या होगी हमारी, वो सबसे छोटी संख्या होगी। यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब अगले टाइप के क्वेश्चन जो होंगे वो हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसलिए वीडियो को लाइक वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। और ये के का वैल्यू जो हमने के बराबर तीन माना इसको यहाँ पर रखना भी है क्योंकि संख्या हमें निकालनी थी। तो साठ गुणे के के जगह पर मान रखेंगे साठ तीन प्लस दो, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, एक सौ अस्सी हो जाएगा और दो जोड़ेंगे तो इसमें हो जाएगा एक सौ बयासी। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। ध्यान रखना है के का मान निकाला है। अगले क्वेश्चन जो होंगे अगले वीडियो में देखेंगे। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और, और भी लोगों के साथ में दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन हम पूरी मैथ खत्म करने वाले हैं छोटे छोटे क्वेश्चनों के आधार पर, इन्हीं छोटे छोटे वीडियो के आधार पर।